Diagnostic feature of ODD. So when we talk about the diagnostic feature of ODD, तो बेसिकली इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो आपका ODD का डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया दिया गया है DSM-5 में, उसकी फर्दर एलाबोरेशन जो है वो आपको डायग्नोस्टिक फीचर से मिलती है। अब डायग्नोस्टिक फीचर की एलाबोरेशन का क्या मतलब है कि certain time when we read the diagnostic criteria तो हमें क्लैरिटी नहीं होती कि इस ए कैटेगरी का क्राइटेरिया ए का क्राइटेरिया बी का क्राइटेरिया सी का डी का ई का इसका बेसिक मतलब क्या है या इसको हमने अंडरस्टैंड कैसे करना है। तो उस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग के लिए DSM-5 में डायग्नोस्टिक फ़ीचर्स जो हैं उनको एक्सप्लेन किया गया है, जिसके जो हेल्प करता है आपको डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया को अंडरस्टैंड करने में। अब डायग्नोस्टिक फ़ीचर्स यानी किन चीज़ों की बेसिस के ऊपर आपने एक बच्चे को कहना है कि इसको ODD हो सकता है, उसमें कौन सी चीज़ें जो हैं आपको अंडरस्टैंड करने की या कंपलसरी हैं आपके लिए, तो उसमें डायग्नोस्टिक फ़ीचर के लेवल पे वो कहता है कि जो क्राइटेरिया ए है जिसकी बेसिस के ऊपर वो ये एक्सप्लेन करता है कि थ्री मेन डोमेन्स में से एटलीस्ट फोर सिम्टम्स जो हैं वो बच्चा एग्जिबिट करे एटलीस्ट सिक्स मंथ तक, तो वो होना ज़रूरी है। अब वो तीन क्राइटेरियाज क्या हैं, यानी एंगर, उसका जो नेगेटिव इफ़ेक्ट है वो हो, उसका जो बिहेवियरल प्रॉब्लम है जैसे डिसोबीडियंस है या डेफिएंट बिहेवियर है वो एग्जिबिट हो रहा हो, या उसका विंडक्टिव बिहेवियर जो है यानी मीनफुल बिहेवियर जो है वो एग्जिबिट हो रहा हो। तो वो कहता है कि क्राइटेरिया ए जो है उसका पूरा होना, फुलफ़िल होना ज़रूरी है, कंपलसरी है। अगर वो क्राइटेरिया कंपल फुलफ़िल नहीं हो रहा तो आप उस बच्चे को ODD डायग्नोस नहीं कर सकेंगे। ओके, फिर देन वो आपको डायग्नोस्टिक फीचर में ये बात भी एक्सप्लेन करता है कि अगर उसका प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर यानी उसकी argumentation with parents, argumentation with siblings जो है वो डेवलप हुई हुई है सिर्फ एक सेटिंग के अंदर और स्कूल में उसका ऐसा प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर नहीं आ रहा, तो आप ये नहीं कहेंगे कि चूँकि उसको सिर्फ घर में ये प्रॉब्लम हो रहा है और घर से बाहर ये प्रॉब्लम नहीं हो रहा तो मैं उसको ODD डायग्नोज नहीं कर सकता। नहीं, इट इज़ रॉन्ग। अगर इवन उसका जो प्रॉब्लम है वो एक सेटिंग के अंदर भी एग्जिबिट कर रहा है तो आपने उसको डायग्नोज करना है, लेकिन उसके साथ उसका स्पेसिफायर लगाना है माइल्ड, यानी जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक सेटिंग के अंदर एग्जिबिट हो रहा है। इसी तरह जब हम बात ये करते हैं डायग्नोस्टिक फ़ीचर के अंदर कि ये भी हो सकता है कि problem more than one setting के अंदर एग्जिबिट हो रहा हो, यानी आ, उसका आर्गूमेंटेशन का प्रॉब्लम।
अपनी टीचर्स के साथ भी हो स्कूल के अंदर, और उसका डिसओबीडियंस का प्रॉब्लम जो है वो घर के अंदर एग्जिबिट हो रहा हो, जिस तरह मदर की बातों को कंप्लाई शो ना करना या किसी को तंग करना या इनॉय करना, या अपना अगर ख़ुद से कोई गलती हो गई है तो उसका ब्लेम जो है वो भाई के ऊपर या बहन के ऊपर शिफ्ट कर देना कि मैंने तो ये गलती की ही नहीं थी, या यही ब्लेम शिफ्टिंग का जो फैक्टर है वो स्कूल के अंदर एग्जिबिट करना कि ख़ुद मारना और ब्लेम जो है वो दूसरे बच्चे के ऊपर लगा देना। तो ये जो बिहेवियर है, ये जो एग्जिबिशन ऑफ बिहेवियर है, अगर ये दो सेटिंग्स के अंदर एग्जिबिट हो रही है तो डेफिनेटली जो इसका जो सिम्टम्स की सवेरिटी है वो मॉडरेट लेवल की होगी। तो आपने ये स्पेसिफाई करना है कि उसका जो प्रॉब्लम है वो मॉडरेट लेवल का है और किन किन सेटिंग्स में है उसको भी आपने आ, साथ मेंशन करना है, ठीक है। इसी तरह आ, इसी तरह ये भी मुमकिन है कि एक बच्चे के अंदर सिर्फ कुछ सिम्टम्स हों और उसको पूरा ओडीडी का जो क्राइटेरिया है वो फुलफ़िल ना कर रहा हो। मिसाल के तौर पे जैसे हमने बात की थी कि जो ओडीडी का क्राइटेरिया ए है कि जिसके अंदर ये एक्सप्लेन किया गया है एक्सप्लिसिटली कि जो प्रॉब्लम बिहेवियर है वो फ्रॉम लास्ट सिक्स मंथ जो है वो डेवलप हो रहे हों और एटलीस्ट फोर जो मैनिफेस्टेशन ऑफ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर है वो होने चाहिए बच्चे के अंदर। लेकिन ये भी मुमकिन है कि जो प्रॉब्लम बिहेवियर है वो एक महीने से दो महीने से हो रहा हो और जो उसकी एग्जिबिशन ऑफ प्रॉब्लम है यानी सिर्फ टेम्पर टेंट्रम्स आ रहे हों और बाकी कोई क्राइटेरिया ना आ रहा हो या नॉन कंप्लाइंस का इशू आ रहा हो और बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा, तो उस सूरत में भी आपने इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना है कि ऐसी सिचुएशन में बच्चे के अंदर सिर्फ सिम्टम्स ऑफ ओडीडी होंगे और हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त बच्चे को पूरा क्राइटेरिया ओडीडी का हम डायग्नोज नहीं कर सकते। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जब हम ये कहते हैं कि आ, ये जो बच्चे हैं वो विंडिक्टिव बिहेवियर उनके होते हैं, तो सर्टन टाइम ये क्या करते हैं, ये अपने बिहेवियर्स को जस्टिफाई करते हैं। ये अपने बिहेवियर को इस तरह जस्टिफाई करते हैं कि इट लुक्स लाइक कि वाकई प्रॉब्लम जो है वो उनके बिहेवियर में नहीं है, बल्कि इन्वायरमेंटल सर्कमस्टांसेस ही ऐसे थे कि बच्चे ने उस किस्म का बिहेवियर जो है वो एग्जिबिट कर लिया। तो they basically justify their behaviour. तो अगर कोई बच्चा अपने रॉन्ग बिहेवियर को या बैड बिहेवियर को जस्टिफाई कर रहा हो तो you need to be very much mindful कि आइदर ये बिहेवियरल प्रॉब्लम है, यानी उस बच्चे की अपनी तरफ से ये प्रॉब्लम उसने एग्जिबिट किया है, या uh, ये वाकई ही सर्कमस्टांसेस इस तरह के थे कि उसको इस तरह का बिहेवियर मैनिफेस्ट करना पड़ा। तो you need to be very mindful about that thing too. Thank you.